Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, उत्तराखंड एसीएफ टेस्ट सीरीज भाग पाँच है और इसमें भी आज आपको मिलेंगे काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। देखिए, जो एसीएफ की टेस्ट सीरीज़ मैंने चलाई है दोस्तों, जिन लोगों ने भी एसीएफ का फॉर्म भरा है, इस सीरीज़ को अगर वो फॉलो करते हैं तो आप उसका जो बेनिफिट होगा जब आप परीक्षा में बैठेंगे तब आपको खुद ही समझ में आएगा कि कितनी महत्वपूर्ण ये सीरीज है। इसलिए मैं बोलता हूँ बिल्कुल भी स्किप ना करें। इसके साथ साथ वे लोग जो उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा, लोअर पीएससी पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा और उत्तराखंड समूह गौ के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी काफ़ी बेनिफिशियल सीरीज है, ना कि केवल एसीएफ के लिए ही बल्कि उनके लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये आप ध्यान रखें, ठीक है। तो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और अगर देखिए किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है आप पूछ सकते हैं डायरेक्टली मुझसे। और साथ ही देखिए अपने स्कोर को यहाँ पे कमेंट कीजिए और अपने स्कोर को कंपेयर कीजिए अपनी स्टडी से कि आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं, कौन से आपके वीक पोर्शन है, कहाँ पे आपकी कमजोरी है, उन क्षेत्रों में सुधार करना आवश्यक है। देखिए आपके हिस्ट्री के ज़्यादा क्वेश्चन गलत होते हैं तो आपको हिस्ट्री ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता है, भूगोल के क्वेश्चन गलत होते हैं तो भूगोल पढ़िए, करंट के क्वेश्चन गलत ज़्यादा होते हैं तो करंट अफेयर आपको ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता है, स्टैटिक जीके गलत होती है तो स्टैटिक जीके ज़्यादा आप रट डालिए, ठीक है। स्टैटिक जीके मैं हमेशा बोलता हूँ उनको उनको तो आप रट ही दीजिए, क्योंकि स्टैटिक जो है वो चेंज नहीं होगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन इसमें, ऋग्वैदिक काल के प्रारंभ में निम्न में से किसे महत्वपूर्ण मूल्यवान संपत्ति समझा जाता था? तो दिए गए ऑप्शंस में से आपने बताना है कौन सा ऑप्शन ऋग्वैदिक काल में सबसे महत्वपूर्ण मूल्यवान संपत्ति समझा जाता था। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए प्राचीन इतिहास में आज आपको दिया था आगे एक वीडियो जिसमें मैंने बताया था कैसे तैयारी करना है आपने। प्राचीन इतिहास की जो रोल है, प्राचीन इतिहास और मध्यकालीन इतिहास, तो अच्छे से आप इसको याद करें। देखिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, गाय को। तो गाय को ऋग्वैदिक काल में एक महत्वपूर्ण मूल्यवान संपत्ति समझा जाता था और इसके साथ साथ गाय को उस समय बोला जाता था अघन्या, ठीक है। अघन्या मतलब जिसकी, जिसको मारा ना जाए, ठीक है, जिसको मारा ना जाए, तो गाय को अघन्या भी बोला जाता था। ये महत्वपूर्ण पॉइंट मिल गया आपको कि ऋग्वैदिक काल में गाय को क्या कहा जाता था, तो अघन्या, न मारने योग्य। अगला है, निम्न में से किस किले का निर्माण अकबर के राज्यकाल में नहीं कराया गया था? तो इन ऑप्शन में से आपने बताना है कौन सा ऐसा किला है जिसका निर्माण अकबर के राज्यकाल के दौरान नहीं हुआ था। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, दिल्ली का लाल किला, ठीक है। तो दिल्ली के लाल किले की मैं बात करूं दोस्तों, दिल्ली के लाल किले का निर्माण करवाया था शाहजहां ने और इसका निर्माण कार्य शुरू करवाया शाहजहां ने सोलह सौ अड़तीस में और सोलह सौ अड़तालीस में ये बनकर पूरा हुआ था। और साथ ही क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि जो दिल्ली का लाल किला है किस नदी के तट पर स्थित है, तो ये यमुना नदी के तट पर स्थित है। ओके, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दक्षिण भारत के पोलीगार कौन थे? तो दक्षिण भारत में जो ये पोलीगार शब्द है, ये दिए गए ऑप्शंस में से कौन कौन थे पोलीगार?
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, जमींदार। ठीक है, तो साधारण जमींदारों को दक्षिण भारत में पोलीगार कहा जाता था। अगला देखिए, सौमेंद्र नाथ टैगोर द्वारा स्थापित दल का नाम क्या है? तो सौमेंद्र नाथ टैगोर ने कौन सा दल स्थापित किया था? महत्वपूर्ण है ये भी। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी, क्रांतिकारी साम्यवादी दल। ठीक है, तो देखिए सौमेंद्र नाथ टैगोर ने क्रांतिकारी साम्यवादी दल की स्थापना की थी 1934 में। बहुत ही महत्वपूर्ण है, अच्छे से याद रखें। इसके साथ साथ देखिए इसमें एक और महत्वपूर्ण है अतिवादी लोकतांत्रिक दल। तो अतिवादी लोकतांत्रिक दल जो था इसकी स्थापना हुई थी 1940 में और स्थापना की थी किसने? एम एन रॉय ने। ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण है, इसको भी आप अच्छे से याद रख लें, एम एन राय के द्वारा बना था ये। अगला देखिए, वर्ष 1924 का बंगाल का तारकेश्वर आंदोलन निम्न में से किसके विरुद्ध था? तो बंगाल में एक आंदोलन चला था तारकेश्वर आंदोलन, ठीक है, 1924 में चला था ये। ये किसके विरुद्ध था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, ये मंदिरों में जो भ्रष्टाचार हो रहा था उसमें मंदिरों में भ्रष्टाचार के खिलाफ ये आंदोलन था और इस आंदोलन को लीड कर रहे थे उसमें स्वामी विश्वानंद। इसको भी याद रख लें आप, तारकेश्वर जो आंदोलन था ये इसको लीड कौन कर रहा था? स्वामी विश्वानंद। ठीक है, बाद में इसमें कूद पड़े थे सी आर दास भी, चितरंजन दास वगैरह भी इसमें कनेक्ट हुए फिर। 1924 का है ये, ठीक है, अच्छे से याद रखें। हाँ देखिए बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं, इन एक क्वेश्चनों को भी आपने यहाँ पे स्किप नहीं करना है और अच्छे से इनको याद कर लेना है। अगला देखिए, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में जारी किए गए दीपावली घोषणा पत्र का संबंध किससे था? तो बताना है आपने, दीपावली जो घोषणा पत्र आया उन्नीस सौ उनतीस में, इसका संबंध किससे था? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी, डोमिनियन स्टेट से। ठीक है, ध्यान रखेंगे, डोमिनियन स्टेट से संबंधित था दिवाली घोषणा पत्र। नेक्स्ट देखिए, गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स कहकर किसने संबोधित किया था? तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। गांधी को किसने बोला था वन मैन बाउंड्री फोर्स? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, माउंटबेटन ने बोला था गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स। 1946 में बंगाल के नोखाली प्लेस में दंगे हुए थे, इन दंगों से प्रभावित होकर ही माउंटबेटन ने ये बोला था गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स। निम्न में से किस अधिवेशन के लिए कांग्रेस ने पहली बार एक महिला को अध्यक्ष चुना था? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो कौन सा अधिवेशन था जिसमें पहली बार कांग्रेस कांग्रेस ने एक महिला को अध्यक्ष चुना? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, बिल्कुल राइट, कलकत्ता अधिवेशन 1917 में जो हुआ था, यहाँ पर पहली बार एनी बेसेंट को अध्यक्ष चुना गया और पहली महिला थी जो कांग्रेस के अध्यक्ष बनी। ठीक है, एनी बेसेंट बनी थी यहाँ पे, ध्यान रखेंगे। और बात की जाए यहाँ पे जो अन्य अधिवेशन है थोड़ा इनके बारे में भी जान लेते हैं। लखनऊ अधिवेशन 1916 में हुआ था और लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता की थी किसने? अंबिका चरण मजूमदार ने। ठीक है, और ये महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है लखनऊ अधिवेशन क्योंकि यहाँ पे कांग्रेस के दोनों दलों का मिलन हुआ था आपस में, ठीक है, लखनऊ में। और बात की जाए देखिए इलाहाबाद अधिवेशन, ठीक है, 1921 वाला जो इलाहाबाद अधिवेशन है माफ़ कीजिएगा, इलाहाबाद में नहीं हुआ था 1921 में, यहाँ पे गलत आया है, ठीक है। 1921 का जो अधिवेशन हुआ था ये अहमदाबाद में हुआ था, अहमदाबाद में, और इसकी अध्यक्षता की थी हकीम अजमल खान ने। और बात करूँ मैं गया अधिवेशन 1922, तो गया अधिवेशन 1922 की अध्यक्षता की थी चितरंजन दास ने, सी आर दास ने, ठीक है, आपको पता चल गया। सत्रह में एनी बेसेंट पहली महिला अध्यक्ष बनी थी कलकत्ता अधिवेशन। और सोलह का महत्वपूर्ण है क्योंकि कांग्रेस के दोनों दलों का यहाँ पे मिलन हुआ था, ठीक है, बाकी तो उतने महत्वपूर्ण नहीं है इसमें। लेकिन जो 1921 का अधिवेशन था ये आप यहाँ पे इलाहाबाद दिया है जो कि गलत है। 1921 में जो अधिवेशन हुआ था वो अहमदाबाद में हुआ था। नेक्स्ट देखिए, कामागाटा मारू क्या था? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कामागाटा मारू, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है इसका दोस्तों। कामागाटा मारू की मैं बात करूँ, ये एक समुद्री जहाज था जिसे भारतीय मूल का एक व्यापारी था गुरदीत सिंह। तो गुरदीत सिंह ने इसको किराए पर लेकर क्या किया, तीन सौ छिहत्तर यात्रियों को लेकर ये जहाज कनाडा के वैंकूवर की ओर प्रस्थान कर रहा था। तो उसी बीच में क्या होगा कि कनाडा के प्रवेश पर इस पर पाबंदी लगा दी गई और जहाज में कुछ छिटपुट घटना भी हो गई, ठीक है, इसलिए घटना काफ़ी फेमस हो गई थी कामागाटू मारू कांड। गुरदत्त सिंह आप याद रखें, क्वेश्चन ये भी बनता है कि किसने इसको किराए पे लिया था, तो गुरदत्त सिंह थे। अगला देखिए, 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किसने किया था? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो 1946 में आया था कैबिनेट मिशन, इसका नेतृत्व किसने किया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है, सर पैथिक लॉरेंस के द्वारा किया गया था इसका नेतृत्व, ठीक है, ध्यान रखेंगे। देखिए जनवरी 1946 की बात है, 1946 की, एटली ने यहाँ पे कैबिनेट मिशन भेजा था जिसमें सर पैथिक लॉरेंस थे और इसके साथ साथ अन्य सदस्य भी थे, इसमें क्रिप्स भी था इसमें एक सदस्य और अलेक्जेंडर भी था एक, ए वी अलेक्जेंडर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से किसे भारत में जैविक विविध हॉट स्पॉट के रूप में जाना जाता है? तो इनमें से कौन सा प्लेस है जिसे हॉट स्पॉट के रूप में जाना जाता है? देखिए जो जैव विविधता वाला क्षेत्र होता है, ज़्यादा जैव विविधता होती है जिस क्षेत्र में, उसको हॉट स्पॉट कहा जाता है, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। और इसका जो राइट आंसर है वो है पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट को हॉट स्पॉट के रूप में जाना जाता है। अगला देखिए, लोकहितवादी उपनाम से किसे जाना जाता था? तो किस व्यक्ति का नाम लोकहितवादी था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, महाराष्ट्र के समाज सुधारक थे गोपाल हरि देशमुख, ठीक है, महाराष्ट्र के, तो इन्हें लोकहितवादी कहा जाता था। अगला देखिए, निम्न में से कौन प्रवाल निरंजन में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है? तो प्रवाल निरंजन, देखिए प्रवाल जो हो रही है अभी, समुद्री प्रवाल हो रही है वो समाप्त हो रही है धीरे धीरे, ठीक है, बहुत ही विपरीत असर पड़ रहा है उस पर। ऐसा क्यों हो रहा है? सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन सा है दिए गए ऑप्शन में जो प्रवाल निरंजन में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है खत्म करने में उसको? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, वैश्विक उष्मन, ठीक है। तो वैश्विक उष्मन यहाँ पे बात हो रही है ग्लोबल वार्मिंग की, तो ग्लोबल वार्मिंग का सबसे ज़्यादा इफेक्ट पड़ रहा है। दूध गंगा नदी निम्न में से किसमें स्थित है? तो दूध गंगा नदी की लोकेशन बतानी है आपने, कौन से स्टेट में बहती है दूध गंगा?
तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, जम्मू एवं कश्मीर। ठीक है, तो जम्मू एवं कश्मीर में श्रीनगर का पाटन क्षेत्र है, पाटन क्षेत्र, पाटन क्षेत्र में बहती है दूध गंगा श्रीनगर में। मानव गुर्दे में पत्थरी निम्न में से किस वजह से बनती है? ठीक है, तो जो किडनी में जो स्टोन हो जाता है, जो पथरी की बीमारी हो जाती है, वो क्यों होती है स्टोन? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, कैल्शियम ऑक्सलेट के कारण हो जाती है मानव गुर्दे में पथरी। अगला देखिए, निम्न झीलों में से कौन जम्मू एंड कश्मीर में स्थित है? तो दिए गए झीलों में से आपने बताना है कौन सी झील जम्मू एवं कश्मीर में स्थित है। देखिए जम्मू कश्मीर में काफ़ी ज़्यादा झीलें हैं, तो यहाँ पे उन झीलों में से कोई भी नहीं देगा जो फेमस झीलें हैं। यहाँ पे जो सही आंसर है उसका आंसर है ऑप्शन सी, अंचार झील जो है ऑप्शन सी में, वो जम्मू एवं कश्मीर में स्थित है। इसके साथ साथ जम्मू कश्मीर में अन्य झीलें हैं, डल झील हो गई, ठीक है, और भी अन्य महत्वपूर्ण झीलें हैं वहाँ पे। अब बात करें जो अन्य झीलें दी गई हैं जम्मू एवं कश्मीर में, तो है अंचार झील यहाँ पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग, और बाकी झीलें कहाँ पे हैं? तो हमीरसर झील की मैं बात करूँ तो जो हमीरसर झील है ये गुजरात में स्थित है। ठीक है, बात की जाए कोलेरू की, तो कोलेरू झील कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में है। बात की जाए फूलझर झील की, तो फूलझर झील कहाँ पे स्थित है? छत्तीसगढ़ में। ठीक है, तो तीनों आपको याद हो गए। ठीक है, फूलझर झील छत्तीसगढ़, कोलेरू आंध्र प्रदेश, हमीरसर झील गुजरात और अंचार झील जे एंड के में। नेक्स्ट देखिए, world championship, world badminton championship 2019 जीतने वाला पहला भारतीय कौन बना है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है करंट का। ये क्वेश्चन आने के 100% चांस है, क्योंकि पहली बार ऐसा हुआ है इतिहास में कि किसी भारतीय ने वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप जीती है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, पीवी सिंधु। बिल्कुल सही आंसर है आपका पीवी सिंधु। देखिए तभी मैं बोलता हूँ आप डेली न्यूज़पेपर पढ़िए, डेली न्यूज़पेपर पढ़ने से काफ़ी ज़्यादा फैक्ट आपको याद होंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण इवेंट्स याद हो जाएंगे। पीवी सिंधु ने देखिए 2019 का वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप का खिताब जीत लिया है, गोल्ड मेडल जीत लिया है यहाँ पे। और ये जो फाइनल हुआ था ये स्विट्जरलैंड के बसेल में हुआ था, और फाइनल में पीवी सिंधु ने जापान की नोजोमी ओकुहारा को हराया था। वर्तमान में उत्तराखंड राज्य में अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष कौन है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ठीक है, तो राज्य का जो अल्पसंख्यक आयोग है इसके अध्यक्ष बताने आपने कौन है वर्तमान में। तो सही आंसर है इसका देखिए option C, doctor R K Jain. ठीक है, तो डॉक्टर आर के जैन है वर्तमान में राज्य अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष। बहुत ही महत्वपूर्ण है, अच्छे से इसको याद करना है। और बात करें देखिए जो हज समिति है उत्तराखंड राज्य की हज समिति, तो हज समिति के अध्यक्ष हैं शमीम आलम।
राज्य सरकार ने फुटबॉल को राजकीय खेल किस वर्ष घोषित किया था? तो आप सभी को पता है उत्तराखंड राज्य का जो राजकीय खेल है वो फुटबॉल है। तो किस वर्ष फुटबॉल को राज्य सरकार ने राजकीय खेल घोषित किया था? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन बी 2011 में। ठीक है, 2011 में घोषित किया गया राजकीय खेल फुटबॉल को। वैश्विक प्रतिभा सूचकांक 2019 में भारत का स्थान कितना रहा? तो देखिए वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें अब जो भारत का 2019 में प्लेस रहा वो रहा अस्सीवां। ठीक है, अस्सीवां प्लेस मिला भारत को। और मैं बात करूँ 2018 की, प्रीवियस ईयर की, तो 2018 में भारत का जो प्लेस था वो 81 था। ठीक है, तो एक रैंक का सुधार हुआ है भारत की रैंक में। ठीक है, मात्र एक रैंक का। और बात की जाए देखिए टॉप कंट्री की 2019 में, तो टॉप में रही यहाँ पे स्विट्जरलैंड, ये भी याद रखें आप, टॉप कंट्री बनी स्विट्जरलैंड वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक में। और अब महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये है कि वैश्विक प्रति प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक को जारी कौन करता है? तो इसको जारी करता है वैश्विक बिजनेस स्कूल, जिसको हम जानते हैं इनसीड के नाम से। ठीक है, वैश्विक बिजनेस स्कूल इनसीड, ये जारी करता है इन आंकड़ों को। नेक्स्ट है देहरादून डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो किस वर्ष देहरादून डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स एसोसिएशन स्थापित हुआ था? तो इसका जो सही आंसर है वो है 1937। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, 1937। औली चमोली में प्रथम दक्षिण एशियाई शीतकालीन खेलों का आयोजन किस वर्ष हुआ था? तो देखिए औली जो कि फेमस है विंटर गेम्स के लिए, तो औली में पहले आ, साउथ एशियन विंटर गेम्स किस वर्ष हुए थे? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, ठीक है, 2011 में हुए थे। देखिए 2011 10 जनवरी से लेकर 16 जनवरी तक यहाँ पे शीतकालीन खेलों का आयोजन किया गया। पहले दक्षिण एशियाई शीतकालीन खेल थे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। बहुत फेमस प्लेस है, औली से काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं। अगला देखिए राज्य का प्रथम पंजीकृत पब्लिक स्कूल है। तो देखिए उत्तराखंड राज्य का जो पहला पंजीकृत पब्लिक स्कूल था वो कौन सा था, ये बताना है आपने। तो इसका राइट आंसर है option A, the Doon school. Uttarakhand राज्य का पहला पंजीकृत स्कूल है, पब्लिक स्कूल है, ठीक है। और देखिए इसकी स्थापना की थी 1935 में बैरिस्टर सतीश रंजन दास ने, ठीक है। कहीं पर सी आर दास भी दिया है, आप ध्यान रखेंगे, सतीश रंजन दास, ठीक है। सतीश रंजन दास ने क्या, वो बैरिस्टर थे और उसमें अपने जो मित्र लोग थे उनके और जो पैनल था उनका जो बैरिस्टर सहयोगी थे, इन सभी ने ये नॉन प्रॉफिट स्कूल था उसमें जब खोला गया था, ठीक है, बिना लाभ हानि का स्कूल था ये। और यहाँ पे कई बार सी आर दास में कन्फ्यूजन होता था, लोग बोलते हैं सी आर दास कैसे हो सकता है, सतीश है इनका नाम तो। अब मे भी हो सकता है प्रोनाउंसिएशन जब वो सतीश लिखते थे तो सी से ही शुरू करते हों, ऐसा भी हो सकता है ना। तो सतीश सी आर दास आपको याद रखना है, ठीक है।
सरकार ने भोटिया जनजाति को अनुसूचित जनजाति में किस वर्ष अधिसूचित किया था? यहाँ पे भूरिया हो गया, इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा, यह है भोटिया। तो भोटिया जनजाति को किस वर्ष सरकार ने अनुसूचित जनजाति घोषित किया था? ठीक है, मतलब अधिसूचना कब आई, ऑफिशियली कब सरकार ने रिकॉग्नाइज किया इनको एक एसटी के रूप में, मतलब शेड्यूल्ड ट्राइब के रूप में। तो ये वर्ष था दोस्तों उन्नीस सौ सड़सठ, ऑप्शन बीस में सही आंसर है 1967। लास्ट क्वेश्चन है इस टेस्ट का, अलविदा कुमाऊं, कुमाऊं से गोरखों की वापसी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? देखिए ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, उत्तराखंड के एक एग्जाम में पूछा गया था, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के एग्जाम में, अलविदा कुमाऊं। तो ये पुस्तक है प्रोफेसर एल एल वर्मा की, ठीक है। तो कुमाऊं से जो गोरखों की वापसी हुई संगोली संधि के बाद, उसी का पूरा सारांश है इसमें, वो घटना का पूरा जिक्र है, कैसे गए, क्या हुआ था, क्या था रीजन, संधि कैसी थी। तो ये लिखी है प्रोफेसर एल एल वर्मा ने, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों ये था आज ए सी एफ टेस्ट फाइव। आपका स्कोर कितना रहा कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। साथ ही देखिए किसी भी क्वेश्चन में डाउट या क्वेरी होती है तो आप पूछ सकते हैं कमेंट में। और बोलना चाहूँगा देखिए फेसबुक पेज को भी ज्वाइन कर लें, वहाँ पे भी मैं अपडेट देता हूँ। साथ ही हमारी एक वेबसाइट भी है Devbhoomi G K dot com, वहाँ पे देखिए जल्द ही मैं आपको उत्तराखंड का इतिहास देने वाला हूँ ब्लॉग में, तो आप उसको भी फॉलो कीजिए, वहाँ पे भी फॉलो का ऑप्शन आता है। और इसके साथ साथ देखिए अन्य टॉपिक जो चल रहे हैं, सामान्य हिंदी टेस्ट, UttarakhandGk टेस्ट, सामान्य ज्ञान टेस्ट, साथ ही उत्तराखंड के वरीय टॉपिक, उसके साथ साथ मैं सोच रहा हूँ कि कुछ और अलग से आपके लिए लाऊं जल्दी ही, तो आप इंतजार कीजिए और अच्छे से अपनी स्टडी कीजिएगा। So thank you for watching guys, अपना ध्यान रखें। जय हिंद, वंदे मातरम, जय देवभूमि।